हेलो दोस्तों, मैं सिद्धार्थ कुमार और आप सभी का EV hindi में स्वागत है। तो दोस्तों, 15 अगस्त 2023 इलेक्ट्रिक टू व्हीलर कस्टमरों के लिए सबसे खास दिन था, क्योंकि 15 अगस्त को Ola कंपनी ने बहुत सारे व्हीकल को लॉन्च और अनवील कर दिया। इस 15 अगस्त 2023 को Ola कंपनी ने Ola S1 Pro Gen 2 को लॉन्च कर दिया और 3 नई ElectricScooter भी लॉन्च कर दी और अपने 4 बाइकों को भी अनवील कर दिया। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बाइक के बारे में बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि कौन सी बाइक आपके लिए अच्छी होने वाली है और हमें यह बाइक कब तक रोड पे देखने को मिलेगी, इस बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Ola कंपनी ने जो 4 बाइकों को अपनी अनवील की है वो है cruiser, adventure, roadster और डायमंड हेड। तो चलिए एक एक करके सभी के बारे में बात करते हैं। तो पहली है क्रूजर। ये बाइक सभी को देखते हुए बनाई गई है और जो लोग ElectricBike चलाना पसंद करते हैं उनको यह बाइक काफ़ी पसंद आने वाली है। इस बाइक में लगभग 200 से 250 किलोमीटर तक का रेंज देखने को मिल सकता है। देखने पे यह गाड़ी बिल्कुल दुगाटी की तरह दिखती है। फ्रंट में आपको 19 इंच का व्हील देखने को मिलेगा और ड्यूअल डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगा, जबकि रियर में आपको 17 इंच का व्हील देखने को मिलेगा और सिंगल डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगा। यह बाइक सिंगल पर्सन के लिए बनाई गई है, तो इस पर सिर्फ एक ही आदमी चलाने वाला ही बैठ सकता है। दूसरी है एडवेंचर। इस बाइक को एडवेंचर पर्पस के लिए बनाया गया है और ये बाइक खास करके लॉन्ग ट्रिप के लिए बनाई गई है और हिल वाले एरियो के लिए बनाई गई है। पहाड़ पे भी इस गाड़ी को आसानी से ले जा सकते हैं, जैसे कि लेह लद्दाख वाले एरिया। और जाहिर सी बात है कि लॉन्ग ट्रिप के लिए ये बाइक बनाई गई है तो इसमें आपको लॉन्ग रेंज देखने को मिल सकता है। इस बाइक में आपको 5 इंच का डैशबोर्ड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। व्हील साइज भी क्रूजर जितना ही है, मतलब फ्रंट में 19 इंच और रियर में 17 इंच। तो दोस्तों, तीसरी है roadster. यह बाइक डेली यूज पर्पस के लिए बनाई गई है। इसे आप ऑफिस, कॉलेज, पब्लिक प्लेस जैसे एरियाओं में ले जा सकते हैं और ये बाइक रोड पे चलने के लिए भी बिल्कुल लगभग तैयार है और Ola टीम ने इवेंट में इस बाइक को चलाकर भी दिखाया है। तो लगभग ये बाइक रेडी है लॉन्च के लिए और जल्दी इसका लॉन्च भी देखने को हमें मिल सकता है। इस बाइक में भी आपको फ्रंट में डुअल डिस्क ब्रेक और रियर में सिंगल डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगा। 5 इंच का इस बाइक में भी डिस्प्ले दी गई है। तो दोस्तों, चौथी है डायमंड हेड।
यह बाइक Ola की प्रीमियम बाइक होगी और इस बाइक को स्पोर्ट category के लिए बनाया गया है और ये बाइक बाकी तीनों बाइकों से बिल्कुल ही अलग होने वाली है और ये बाइक फ्यूचर की बाइक है, इसे आने में अभी बहुत टाइम लग सकता है। तो दोस्तों, Ola ने इवेंट में ऑफिशियल तौर पर बताया है कि ये चारों बाइक आपको 2024 के लास्ट तक देखने को मिल सकती है, लेकिन इनमें से सबसे पहले आपको roadster बाइक देखने को मिलेगी। और दोस्तों एक खास बात, जो आपने इवेंट में बाइक देखी है बिल्कुल ऐसी बाइक देखने को तो आपको नहीं मिलेगी, इसमें काफ़ी चेंजेस देखने को मिलेंगे क्योंकि ये प्रोटोटाइप बाइक थी। लेकिन ये बाइक Electric bike category में क्रांति लाने वाली काम करेंगी क्योंकि काफ़ी अच्छी बाइक होने वाली है, लुक वाइज भी और परफॉर्मेंस वाइज भी। और दोस्तों भावेश अग्रवाल जी ने इवेंट में यह भी कहा कि ये चारों बाइक पूरे वर्ल्ड में सेल की जाएंगी। और जो सबसे चौंकाने वाली अपडेट है कि पूरे वर्ल्ड के लिए Ola इंडिया में ही बाइक मैन्युफैक्चर करेगी। तो ये काफ़ी अच्छा Ola की तरफ से फैसला होने वाला है और इससे हमारे देश को भी काफ़ी हेल्प होगा। तो चलिए यहीं पे वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में आप जरूर बताएं कि आपको कौन सी बाइक सबसे अच्छी लग रही है। और किसी भी प्रकार की जानकारी पाने के लिए भी कमेंट में कमेंट जरूर करें। और ऐसे ही EV content के लिए हमारे चैनल EV hindi को सब्सक्राइब करें। Go green, go electric.